प्रदेश का अनदाता बुरे दोर से गुजर रहा है किसानों को फसल का उच्चे दाम नहीं मिल पा रहा जिसकी वज़ा से किसान अपनी उगाई फसलों को मजबूरी में नश्च कर रहा है ताजा मामला मंदसौर का है जहां एक किसान ने अपनी लहसुन की फसल को तालाब में इसलिए फेक दिया क्योंकि उसकी फसल का दाम एक से दो रुपे ही रह गया है प्रदेश की यह विडमना है कि अनदाता को अपनी महनत का सही दाम नहीं मिल रहा सरकार हजार वादे करने लेकिन इस से किसान का भला होता नहीं दिख रहा यह वीडियो मंदसौर का है वीडियो में एक परेशान किसान अपनी लहसुन से भरी बोरियों को तालाब में फेक रहा है यह यूं कहें कि उसने अपनी महीनों की महनत को पानी में फेक दिया किसान ये खुशी से नहीं बलकि मजबूरी में कर रहा है अब ये तालाब लहसुन से पूरी तरह सफेद दिखने लगा है वज़ा है किसान को लहसुन का सही दाम ना मिल पाना बता जा रहा है कि किसान को लहसुन का दाम एक रुपए से भी कम मिल रहा था जिस से परिशान होकर किसान ने अपनी पूरी लहसुन तालाब में फिक दी प्रदेश में किसान के हाला ठीक नहीं है किसानों को अपनी उपच का उचित मूलिन नहीं मिल पा रहा सरकार किसानों से वादे तो बहुत करती है लेकिन जब फसल की कीमत देने का समय आता है तो किसान मंडियों के चक कर लगाता रह जाता है उदर खरीदी केंदरों की पॉलिसी बनाने वाले अधिकारी एसी में बैट कर मनमानी करते हैं नौन और अपूर्ती विवहाद की अधिकारी अपनी मनमानी चलाते हैं ऐसा पहली बार नहीं है कि किसानों ने फसल का सही दाम न मिलने पर अपनी फसल नश्ट की हो इससे पहले भी लासुन के भाव नहीं मिलने से किसान नाराज थे तब सरकार ने कई वादे किये थे किसानों ने PM के नाम ग्यापन में लासुन की खरीदी समर्थन मुल पर करने की मांग की थी लेकिन हालात अभी भी जसके तस्व बने हुए हैं रविधनाथ तग्व लिएाँ तगोर उनिवर सी तवे इंस्किल एवल्प्म्न विठ झाओ इंदुर्ब्स का सी ज I जो अइन आप्रौ झाओ अनियर स्किल बेस्टियूरिष तग्विनिवरस इंदेना के तग्व hybrid आप देख रहे हैं दखल न्यूज